Hello friends, welcome to debiss Creation. आज मैं 34 इंच ब्लाउज़ के बैक नेक डिज़ाइन आप लोग के साथ शेयर करूंगी, जिसका शोल्डर है 5.5 इंच, आर्म होल है 6 इंच और नेक विड्थ मैं लूँगी 2.5 इंच, नेक लेंथ लूँगी 10 इंच। आप लोग कम ज़्यादा ले सकते हैं। तो मैं इधर अपने जो नाप है उसके अकॉर्डिंग ले रही हूँ। तो सभी को निशानों को मिलाते हुए चौकोन बॉक्स खींच ली हूँ। उसके बाद ऐसे ही कुछ शेप दूंगी, थोड़ा सा गोलाई देते हुए हल्का सा ऐसे गोलाई करके फिर नीचे से और एक बार गोलाई करूँगी। ठीक है, ऐसे दो बार गोलाई करना है। आप लोग चाहे तो और थोड़ा सा फैला के भी गोलाई कर सकते हैं। मैं इधर ज़्यादा नहीं फैला रही हूँ क्योंकि एक कस्टमर के ब्लाउज़ है, उनको ज़्यादा फैला हुआ गला पसंद नहीं है, डीप नेक नहीं पहनती है, तो इसीलिए मैं ज़्यादा नेक डीप नहीं कर रही हूँ। आप लोग चाहे तो थोड़ा सा फैला सकते हैं तो और ज़्यादा डिज़ाइन उभर के दिखता है। ठीक है, चलिए फिर मेन फैब्रिक के सीधे वाले पार्ट पे अस्तर कपड़े को रखते हुए पहले एक पैर के मार्जिन से सिलाई लगाऊंगी पूरा नेक में, नेक के चारों तरफ से। इसमें मैं पेपर पेस्टिंग यूज़ नहीं कर रही हूँ क्योंकि ये बिना पेपर पेस्टिंग के ही बन जाएगा ये वाला डिज़ाइन। तो आप लोग को वीडियो अच्छा लगेगा तो प्लीज़ लाइक कमेंट शेयर कीजिए और जिन लोग मेरे चैनल पे नए हैं उन लोग मुझे Subscribe कीजिए। ठीक है, तो चलिए ऐसे धीरे धीरे करके गोलाई में सिलाई लगाना पड़ता है, थोड़ा सा टाइम लगता है क्योंकि ज़्यादा कटिंग वाला है। ठीक है, उसके बाद फिर अंदर का जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको मैं कटिंग कर लूँगी। इसको भी धीरे धीरे कटिंग करना है क्योंकि बहुत सारा कर्व टाइप का है, इसलिए टाइम लगता है, धीरे धीरे काटना चाहिए। फिर थोड़ा कटिंग कर दूँगी बीच बीच में ताकि आसानी से बैक साइड में फोल्ड हो जाए। अब इसको मैं पीछे तरफ पलटा लूँगी। ये देखिए, इसको अच्छे से पलटने के बाद थोड़ा नाखून से प्रेस कर देना ताकि अच्छे से पलट जाए। और फिर इसके ये नेक के चारों तरफ से मैं पहले सिलाई लगाना चालू करूँगी। थोड़ा खींचते हुए अस्तर कपड़े को सिलाई लगाना है और फिर ऐसे धीरे धीरे करके पूरा नेक के चारों तरफ से सिलाई लगा लूँगी। सिलाई लगाने के बाद अस्तर कपड़े को भी पूरा मेन फैब्रिक के साथ अटैच कर लूँगी। आप लोग इसमें पेपर पेस्टिंग के भी यूज़ कर सकते हैं। जिन लोग नए हैं पेपर पेस्टिंग के यूज़ करेंगे तो और अच्छा बनता है।
और इसको ज़रूर घर में ट्राई कीजिए, ट्राई करके मेरे को बताइए कमेंट करके कैसा लगा ये डिज़ाइन। चलिए धीरे धीरे करके ये पूरा मेरा सिलाई लगाना कंप्लीट हो गया है। अब जो साइड का एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसको भी कटिंग कर लूँगी। ये देखिए, लेकिन नीचे का जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसको कटिंग नहीं करना है, उसको बैक साइड में फोल्ड करके कमर के जो पट्टी है उसको अलग से और यूज़ नहीं करूँगी, इसी से बन जाएगा कमर पट्टी, क्योंकि नीचे से मैं लेस अटैच करूँगी तो इसीलिए ज़रूरत नहीं है कमर पट्टी के। फिर चार चार इंच के गैप में मैं दोनों तरफ टक्स लगा लूँगी। आप लोग अगर ब्लाउज़ ज़्यादा बड़ा है तो साढ़े चार इंच की दूरी में भी टक्स लगा सकते हैं। मैं इधर चार चार इंच के गैप में और चार इंच के लंबाई में मैं ये टक्स लगा रही हूँ। फिर ये जो एक्स्ट्रा कपड़ा नीचे से मैं रखी थी उसको डबल फोल्ड करके ऐसे मोड़ दूँगी पीछे तरफ, बैक साइड में फोल्ड करके फिर सिलाई लगा लूँगी। तो ये नीचे कमर के पट्टी भी रेडी हो गया है मेरा। ये देखिए, अब अंदर में मैं डिज़ाइन बनाने के लिए ये कपड़ा ले ली हूँ दस इंच चौड़ाई में और बारह इंच लंबाई में। फिर इसको सिंगल फोल्ड करके पहले उल्टा साइड से सिलाई लगा लूँगी। एक पैर के मार्जिन छोड़ते हुए सिलाई लगाऊँगी और फिर इसको सीधा कर लूँगी। सीधा करने के बाद इसको प्रेस लगा लूँगी। ठीक है, ये प्रेस लगा ली हूँ। अब बीच में से फोल्ड करके निशान लगा लूँगी और उसी में चुन्नट ऐसे देते हुए सिलाई लगा लूँगी। ये देखिए, ऐसे सिलाई लगा लेना है। और फिर मैं इधर जो लेस यूज़ करूँगी उसी लेस को इधर मैं कवर कर दूँगी लेस से, बीच वाला जो हिस्सा है उधर लेस से कवर कर दूँगी और सिलाई लगा लूँगी। ये हो गया है, पैटर्न बन के रेडी हो गया है। अब इसके ऊपर से मैं ब्लाउज़ को रखूँगी और बीचों बीच रखना है जो जहाँ फिर इधर से मैं सिलाई लगाऊँगी। ये मेरा सिलाई लगाना हो गया है। अब ऊपर से मैं लेस को अटैच करूँगी। आप लोग इधर चाहे तो लेस बिना लेस के भी ये वाला ब्लाउज़ सिल सकते हैं, लेकिन मैं इधर लेस को यूज़ करूँगी क्योंकि जिनका ब्लाउज है उनका डिमांड है कि इसके ऊपर लेस लगा देने के लिए बोली है, तो मैं इसके ऊपर से एक लेस अटैच कर रही हूँ। ये जो ग्रीन कलर का लेस अटैच कर रही हूँ साड़ी के साथ मिलता जुलता कलर है, तो इसीलिए ग्रीन कलर का लेस मैं इधर यूज़ कर रही हूँ। धीरे धीरे करके इसको गोल गोल घुमाते घुमाते लेस को पूरा अटैच कर देना है। ये मेरा नेक में जो लेस अटैच करना है वो हो भी गया है। अब नीचे से भी मैं लेस अटैच कर दूँगी, तो इसका लुक वाइज और अच्छा लगेगा। ठीक है, तो ये मेरा डिज़ाइन बन के रेडी हो गया है। तो आप लोग को वीडियो अच्छा लगेगा तो प्लीज़ लाइक कमेंट शेयर कीजिए, और जिन लोग मेरे चैनल पर नए हैं उन लोग मुझे सब्सक्राइब कीजिए। आज के लिए यहाँ तक, फिर मिलते हैं नेक्स्ट डे नया डिज़ाइन के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, थैंक यू।